Hello everyone and welcome to Instant Biology by Dr. Neela मैं फिर से आ गया हुआ आपके बीच में एक बहुत important information के साथ इस समय मैं DRDO की website के ओपर हूँ DRDO का मतलब हो गया Defense Research and Development Organization ये Ministry of Defense Government of India के एंडर में आता हुआ एक institute है अब यहाँ पे आने की वज़े ये है क्योंकि यहाँ पे multiple apprenticeship को notify किया गया है अब इसका मतलब क्या हो गया एक apprenticeship मतलब ये हो गया कि एक तरीके की training हो गई और यहाँ पे आपको DRDO की तरफ से training का मतलब option मिलेगा basically DRDO के बहुत सारे अलग-अलग institutes है उन में से एक institute है in mass तो in mass के अंदर training करने का आपको opportunity मिलेगा अभी मैं सारी की सारी details आपको दूँगा ये video last तक जरूर देखेगा इसमें आपको सारी information मिलेगी कि किस तरीके से आप training कर सकते हैं apart from that 9000 rupees आपको training के दोरान भी दिया जाएगा तो अच्छी कासी fellowship भी दी जा रही है और ये training जो होगी वो एक साल की होगी apprenticeship एक साल की होगी तो किस तरीके से apply करना है क्या क्या चीजें ध्यान देनी है क्या eligibility criteria है उन सारी चीजों के बारे में चलिए बात करते हैं सबसे पहले तो आप यहाँ पे ये website देख लीजे इस website का detail में description section में भी देदूँगा ताकि आप directly आकर के यहाँ पे apply कर सके वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक बहुत humble request है कि अगर आपको इस channel पर दिया जाने वाला content पसंद आता है तो इस video को ज़रूर like करिएगा और channel को ज़रूर subscribe करिएगा क्योंकि यही एक तरीका है जिससे हम continuously grow कर सकते हैं और और जादा students तक अपनी पहुँच बना सकते हैं ताकि उनको भी available opportunities के बारे में पता चल जाए तो आप जो अगर इस channel को पसंद करते हैं तो हमें ज़रूर ज़रूर support करिएगा through subscription या like करके वीडियो चल यह आगे शुरू करते हैं नीचे आप scroll करते हुए जाएंगे तो यहाँ पे what's new option दिया हुआ है it's what's new option में नीचे view all what's new दिया हुआ है इसके उपर जैसे आप click करेंगे तो जितने भी यहाँ पे opportunities हैं वो सारी की सारी आ जाएंगी जिसमें सबसे पहले दिया हुआ application for engagement of apprentices for the financial year 2024-25 in inmass Delhi जैसे आप इसके उपर click करते हैं आप एक PDF form डाउनलोड कर पाएंगे मैंने अल्री डाउनलोड कर रखा है तो इसलिए मैं आपको दिखाता हूँ यह देखे अब यहाँ पे सारी details दी हूँ यह देखे advertisement number दिया हुआ है और यह आया है जैसे कि मैंने आपको बताया कि 15 अप्रेल को इसका announcement हुआ है अब देखे जो मैंने भी बताया था कि institute of nuclear medicine and allied sciences जिसको short में in mass बोलते हैं यह डेली के अंदर है और यह DRDO के अंदर आती हुई एक unit है एक institute है अब यहाँ पे ही आपको अपनी apprenticeship करनी होगी अपनी training वगरा करनी होगी तो यहाँ पे दो तरीके से recruitment हो रहा है training के लिए एक तो diploma apprenticeship के category में हो रहा है और दूसरा graduate apprenticeship के category में हो रहा है तो diploma वालों के लिए अलग है graduation जिनके पास है उनकी अलग recruitment है अब graduation में हम बात करते हैं क्योंकि B.S.C., Biology, Chemistry, Physics या Maths अगर आपने हैं आपके पास डिग्रियां हैं तो आप इसके तुरू अप्लाई कर सकते हैं और 14 positions यहाँ पे दी हुई है 9,000 रुपीज आपको stipend दिया जाएगा पर मत अगर आपके पास B.Pharma की डिग्री है तो भी आप पर भी 9,000 रुपे मिलेगा और दो positions हैं इसके अलावा Library Science के अगर आपके पास डिग्री है तो यहाँ पे एक position है और 9,000 रुपे यहाँ पर भी मिलेगा अप्लाई करने का क्या तरीका है देखिए अप्लाई करने से पहले आपको enroll करना पड़ेगा enroll on the Boats web portal अब यह एक web portal है नोटिफाइड है वो तो आपको यहाँ पे पहले register करना पड़ेगा तो यही चीज़ लिखी हुए and must be verified by regional board candidate of technical engineering subjects will need to apply through establishment in mass institute of nuclear medicine and allied sciences यहाँ पे user ID भी दिया हुआ है on the portal this यह portal है इसके थ्रू आपको apply करना है next candidates with non technical non engineering subjects such as BSC, BFARM, Diploma in LISC and BLISC may send their application directly to email तो यहाँ पे देखिए यह email ID दी हुई है इसके ओपर आपको अपने application भेजनी है अब यह application form कहां से मिलेगा वो सब भी बता दूँगा application form एनेग्जर A में mentioned है अभी मैं दिखाता हूँ और इसको मैं अपने telegram group के ओपर भी post कर दूँगा तो आप वहाँ से download करके fill करके इन selection procedure क्या है strictly merit के basis पे selection होगा यानि कि percentage of percentage जो आप किया है graduation में उसके अलावा marks of essential qualification a board constituted by director in mass for the purpose will go through the application and shortlist the candidates as per vacancies ठीक है तो यह तो समझ में आ गया होगा terms and conditions में ध्यान दीजेगा कि candidates must have registered their names मैंने बता दिया है कि यहाँ पर जा करके अपना registration जरूर करिएगा fresh pass out candidates को ही यहाँ पर लिया जाएगा यानि कि 2020 या उसके बाद के जो pass out students है उनको ही consider किया जाएगा उससे पहले के students consider नहीं किये जाएगे candidates with post graduation degree are not eligible post graduation है तो भी आप apply नहीं कर सकते अच्छा यहाँ पर एक और चीज़ है कि graduate diploma holders who had training or job experience for a period of one year or more after attaining the essential qualifications are not eligible for being engaged as apprenticeship under the act अगर आपके पास पहले से ही एक साल की internship है तो आप यहाँ पर दुबारा apply नहीं कर सकते पिरियोड of training 12 महीने की होगी reservation जैसे की rules होते हैं government of India के वैसे होंगे आपको यहाँ पर अपना medical fitness certificate भी देना पड़ेगा इसके अलावा किसी भी तरीके की job के लिए आप claim नहीं कर सकते बाकी सारी चीज़ें वैसे ही है तो कोई भी query है तो आप इनके email ID के ओपर contact कर सकते हैं अब मैं दिखा देता हूँ कि जो इनका form फिल करना है वो कैसा है तो यह form है word file है इसकी मैं अपने telegram group के ओपर भी post कर दूँगा तो वहाँ से आप check out कर सकते हैं यहाँ पर आप अपना नेम वगरा देंगे apprenticeship category देंगे एने टीएस registration या enrollment number यह वही enrollment number है जो आपको जब आप उस apprenticeship वाले website के ओपर अपना registration करेंगे तो वहाँ से जो number मिलेगा वो ही आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा ऐसी लिए बार बार बोल रहा हूँ कि पहले register जरूर करिएगा उसके बा information आपके लिए useful रहेगी अगर आप eligible है तो आपको जरूर apply करना चाहिए क्योंकि यह DRDO का institute है ठीक है तो उमीद है कि यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो उसे जरूर लाइक करेगा चैनल को जरूर subscribe करेगा बेल आइकन को जरूर प्रेस करेगा और अपन